हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे बी एस ब्लूम के बारे में। इसके पहले का जो हमारा टॉपिक था, जो लेक्चर था हमारा इसके पहले का, वो था टीचर्स वर्किंग आवर्स की बात हमने की थी और टीचर्स वर्किंग डेज की बात किया था हमने कि टीचर्स वर्किंग डेज जो होता है वो पर ईयर कितना होता है और पर वीक कितना होता है। और पर डे की भी बात किया था हमने कि पर डे कितनी होती है वर्किंग आवर्स जो होता है टीचर्स का, और टीचर्स वर्किंग डेज जो होता है वो कितना होता है पर ईयर, पर डे और पर वीक प्राइमरी स्कूल में और प्राइमरी स्कूल के लिए और अपर प्राइमरी स्कूल के टीचर्स के लिए। और हमने बात किया था कि जो टीचर्स और चिल्ड्रेंस का जो रेशियो होता है वो कितना होता है, अध्यापक और बच्चे के बीच का जो अनुपात होगा वो कितना होना चाहिए। तो प्राइमरी लेवल के जो टीचर्स होंगे उनमें एक टीचर पे तीस बच्चे होते हैं और जो अपर प्राइमरी के जो टीचर्स होते हैं तो उसमें पैंतीस बच्चे पे एक टीचर्स होता है वहाँ पे। और अगर सौ से ज़्यादा होंगे बच्चे तो उसमें क्या होगा, एक प्रिंसिपल भी आपका इंक्लूड होता है। और अगर मान लीजिए जैसे एग्जांपल अगर तीस से ज़्यादा भी हैं क्लास में बच्चे, बत्तीस हो गए, पैंतीस हो गए, बत्तीस हो गए बच्चे, तो वहाँ पे भी दो टीचर की आवश्यकता पड़ेगी प्राइमरी क्लास के लिए। और अपर प्राइमरी में अगर पैंतीस टीचर्स, पैंतीस बच्चों पे एक टीचर की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन अगर पैंतीस से एबव हो गए, चालीस हो गए बच्चे, तो वहाँ पे भी आपके दो टीचर्स की ज़रूरत पड़ जाएगी वहाँ पे अपर प्राइमरी स्कूल के टीचर्स के लिए। तो ये हमारा जो लेक्चर था वो पहले का था, पिछले लेक्चर, पिछला जो लेक्चर हमारा था उसके बारे में था। अब जो आज का जो हमारा क्लास होगा वो होगा B M B S Bloom taxonomy के बारे में बात करेंगे। तो ये बी एस ब्लूम, सबसे पहले बात करेंगे कि बी एस ब्लूम के कितने ऑब्जेक्टिव थे, इन्होंने कितने ऑब्जेक्टिव दिए थे और इनके क्या-क्या, ये कब दिए थे, ये जो इसके बारे में डिटेल्स में जानेंगे। cognitive डोमेन, अफेक्टिव डोमेन और साइकोमोटर डोमेन के बारे में इसमें इस लेक्चर में पूरा डिटेल में जानेंगे। बी एस ब्लूम ऑब्जेक्टिव के बारे में बात करेंगे आज। तो इन्होंने तीन ऑब्जेक्टिव दिए थे। फर्स्ट कौन सा है आपका, देखिए, फर्स्ट आपका cognitive डोमेन है। किसने दिया था ये? बी एस ब्लूम ने दिए थे cognitive डोमेन, जिसको हिंदी में आप क्या बोलते हो, संज्ञानात्मक उद्देश्य बोलते हो। ये आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है टॉपिक जो है आज का बी एस ब्लूम का। ये आपका सी टेट हो गया, यूपी टेट हो गया और सुपर टेट, तीनों में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। तो देखिए यहाँ पे कॉग्ने फर्स्ट क्या है, cognitive डोमेन, संज्ञानात्मक उद्देश्य, और सेकंड क्या है, अफेक्टिव डोमेन।
ये भावात्मक उद्देश्य इसको बोलते हैं हिंदी में। और थर्ड क्या है? साइकोमोटर डोमेन, इसकी भी बात इन्होंने की थी। इन्होंने तीन डोमेन की बात किया था, cognitive डोमेन, अफेक्टिव डोमेन और साइकोमोटर डोमेन, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं यहाँ पे देख लीजिए, संज्ञानात्मक उद्देश्य और नेक्स्ट कौन सा है? भावात्मक उद्देश्य, थर्ड गत्यात्मक उद्देश्य। तो बात करते हैं कि ये cognitive जो आपका डोमेन है ये होता क्या है? ये थिंकिंग डोमेन होता है। किससे जुड़ा होता है? ये माइंड से जुड़ा होता है हमारे, इसको क्या बोलते हैं? थिंकिंग डोमेन भी बोलते हैं। और जैसे माइंड से रिलेटेड होता है ये, किसी चीज़ को सोचना करना, ये क्या है आपका, किसमें आएगा? cognitive डोमेन में आएगा। और अफेक्टिव डोमेन देखिए ये क्या होता है, ये आपका इमोशन से जुड़ा होता है, दिल से जुड़ा होता है, ये आपका अफेक्टिव डोमेन होता है। और जो गत्यात्मक उद्देश्य होता है ये क्या होता है? डूइंग एस्पेक्ट, इसको क्या बोलते हैं? करना पक्ष, मतलब कोई चीज़ अपने हाथों से करके कोई चीज़ सीखना, ये आपका किसमें कहलाएगा? साइकोमोटर डोमेन कहलाएगा। ये शायद तीनों चीज़ आपके क्लियर होंगे। ये देखिए यहाँ पे फिगर में भी आप देख सकते हो कि हाथ के द्वारा कोई भी चीज़ करेंगे, जो भी वर्क करेंगे हम, ये क्या होगा आपका? साइकोमोटर डोमेन होगा, साइकोमोटर डोमेन कहलाएगा। जैसे हाथ के द्वारा मान लीजिए कि हम पढ़ा रहे हैं यहाँ पे, ये भी क्या है हमारा साइकोमोटर डोमेन है, ये डूइंग एस्पेक्ट है। ठीक है, इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए आप लोगों को। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। ये तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये सारे, इसमें से बी एस ब्लूम टेक्सोनॉमी के तीन ऑब्जेक्टिव पूछ देंगे कि बी एस ब्लूम में कितने ऑब्जेक्टिव दिए थे, तो यहाँ पे तीन ऑब्जेक्टिव दिए थे, cognitive डोमेन और अफेक्टिव डोमेन, नेक्स्ट क्या है साइकोमोटर डोमेन। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, जो फर्स्ट हमारा cognitive डोमेन है उसकी बात करेंगे हम इसमें डिटेल में कि cognitive डोमेन होता क्या है। तो देखिए यहाँ पे cognitive डोमेन जो है वो थिंकिंग डोमेन, इसका जो दूसरा नाम है थिंकिंग डोमेन भी आपको कहीं कहीं देखने को मिल सकता है, तो इसे कंफ्यूज मत होइएगा। कहीं भी थिंकिंग वर्ड आए तो ये आपका क्या है, cognitive डोमेन है, cognitive से जुड़ा हुआ है ये। और हेड भी, मतलब किसी चीज, माइंड हो गया, हेड हो गया, ये सारी चीज़ क्या आएंगे, थिंकिंग में ही आएंगे। किसी चीज़ को भी सोचना करना, ये क्या होगा आपका cognitive डोमेन, थिंकिंग डोमेन कहलाएगा, संज्ञानात्मक उद्देश्य कहलाएगा। ये देखिए क्या है यहाँ पे, ह्यूमन बिहेवियर, इसको क्या बोलते हैं, cognitive डोमेन को ह्यूमन बिहेवियर भी बोलते हैं।
देखिए यहाँ पे थिंकिंग की अगर बात की जाए तो थिंकिंग होता क्या है, इसकी बात करते हैं कि हमारी मानसिक प्रक्रिया, ये क्या है, थिंकिंग जो है, चिंतन हमारी क्या है, मानसिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम किसी भी समस्याओं का समाधान करते हैं। जैसे थिंकिंग क्या होता है कि जिस किसी भी चीज़ को सोचना, सोच करके कोई भी चीज़ करना, वो क्या कहलाएगा आपका, थिंकिंग कहलाएगा, चिंतन कहलाएगा। मतलब किसी भी चीज़ को सोच करके और उस समस्या, कोई भी समस्या हो उसका समाधान क्या करते हैं हम, सोच करके करते हैं, वही हमारा क्या कहलाएगा, थिंकिंग कहलाता है। देखिए यहाँ पे जिसके द्वारा किसी भी समस्या का समाधान करते हैं वही आपका चिंतन कहलाता है। फिर क्या है यहाँ पे, मेटा कॉग्निशन, इसको क्या बोलते हैं, ये देखिए क्रिटिकल एंड डीप थिंकिंग। किसी भी चीज़ को क्या करना है, गहराई से अगर सोचेंगे तो वो आपका किसमें कहलाएगा, मेटाकॉग्निशन कहलाता है। किसी भी चीज़ का जो कोई भी चिंतन हो उसको एकदम गहराई से सोचिए, कोई भी चीज़ गहराई से अगर सोचते हैं वो आपका मेटाकॉग्निशन कहलाता है। जैसे एग्जाम में डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन पूछ देगा कि मेटाकॉग्निशन होता क्या है, तो अगर आपका दे देगा ऑप्शन में क्रिटिकल थिंकिंग, डीप थिंकिंग, वही आपका क्या कहलाएगा, मेटाकॉग्निशन कहलाता है। जब हम किसी चीज़ को बहुत गहराई से चिंतन करते हैं, यहाँ पे देखिए कोई भी चीज़ हम बहुत डीपली अगर सोचने लगते हैं तो वही हमारा मेटाकॉग्निशन कहलाता है। शायद आपको ये टॉपिक आपका कंफर्म कंफ्यूजन कोई होगी नहीं इसमें।